Hello friends, once again very warm welcome to your own educational channel. आज मैं आपके सामने biology के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो आपके TGT PGT exams के लिए इम्पोर्टेंट हैं। सो, इसमें पहला क्वेश्चन देखिए, a gland which is found on under surface of the thighs of male lizard. ठीक है, और ये ARMY PUBLIC SCHOOL के प्रीवियस के पेपर जो हुए हैं उनमें से लिए गए क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो ये आपके इक्वली इंपॉर्टेंट हैं अदर एग्जाम के लिए भी। तो किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं देखिए, आप पढ़ाई करते हैं लेकिन डीप स्टडी इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए किस तरह से आएंगे क्वेश्चन। एक ग्लैंड की बात करी गई है which is found on the under surface of the thighs of male lizard की बात करी गई है। ठीक है, अंडर सरफेस में जो मिलते हैं उसके मेल लिजार्ड की। ठीक है, तो मेल लिजार्ड की बात करी गई है तो उसमें मिलती है आपको फेमोरल ग्लैंड। ठीक है, जब आप पढ़ेंगे इसको, स्टडी करेंगे तो femoral gland will be right answer. ठीक है, तो ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। ये जब से आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम हुए हैं, ठीक है, सी बी टी बोर्ड के एग्ज़ाम जो हुए हैं, ये वहाँ से क्वेश्चन बने हैं, तो आप इनको ज़रूर देखें क्योंकि ये रिपीट हो सकते हैं। ठीक है, और टॉपिक्स आप लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग सिलेबस मैंने आपको टीजीटी का प्रोवाइड कराया है। पीजीटी में आपको केवल इतना ऐड करना है कि अपना जो सिलेबस है आपका एमएससी का जो सिलेबस है उसको कवर कीजिए। ठीक है, जितना हो सके, क्योंकि आप उतना ही कर पाएंगे ना। अगर आपने बॉटनी से किया है तो बॉटनी के क्वेश्चन आप अच्छे कर लेंगे, जूलॉजी से किया तो जूलॉजी के कर लेंगे, बायोटेक से किया तो उसके कर लेंगे अगर आप टीजी का फॉर्म भरे हैं। ठीक है, पीजीटी का भरे हैं तो वहाँ पर कुछ क्वेश्चन अलग आते हैं, लेकिन यहाँ पर टीजीटी के पेपर के भी आपको प्रेफरेंस लेनी होगी। सो ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया फेमोरल ग्लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the term plasmalemma was given by. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, प्लाज्मा लेमा जो वर्ड था, टर्म था, किसने दिया सबसे पहले? ठीक है, तो ये ऐसे भी क्वेश्चन बनते हैं, तो इनको भी आपने ज़रूर टर्म से संबंधित जितने हो सके सेल से रिलेटेड क्वेश्चन है तो सेल वाले जितने सेल ऑर्गेनलीज हैं, ठीक है, उनको कंसिडर करके आप ज़रूर एक बार सर्च कर लीजिए, नेट में कर लीजिए, तो आपको मिल जाएंगे सारे के। ठीक है, अगर वैसे बुक्स वगैरह में नहीं मिल रहे हैं तो। सो यहाँ पर राइट आंसर होगा प्लाज्मा लेमा जो दिया था वो दिया था जे क्यू प्लो ने। ठीक है, तो राइट आंसर हो गया बी। अगला क्वेश्चन है, which is the best method for checking mycoplasma contamination in a mammalian cell line. ठीक है, माइकोप्लाज्मा का कंटेमिनेशन हुआ है, ठीक है, कुछ खराबी आई है, ठीक है, तो वहाँ पे, ठीक है, मैमेलियन सेल में, ठीक है, अगर माइकोप्लाज्मा का इन्फेक्शन हो गया है तो उसके लिए कौन सी मेथड सबसे बेस्ट रहेगी इनमें से? ठीक है, साउथर्न हाइब्रिडाइजेशन रहेगी, एलिसा रहेगा, पीसीआर रहेगा या वेस्टर्न हाइब्रिडाइजेशन रहेगा। सो यहाँ पे ऑब्वियसली राइट आंसर हो जाएगा पीसीआर। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि किसी सेल में हुआ है, ठीक है, तो डीएनए में आ, होगा तो उसको आपको मैनी कॉपीज़ बनानी होंगी। ठीक है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के द्वारा, क्योंकि यहाँ पे ये हो, आ, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और पीसीआर का एक हिस्सा है यहाँ पे है साउथर्न हाइब्रिडेशन, एलिसा टेस्ट जो है एड्स के लिए होता है वो अलग चीज़ है। ठीक है, साउथर्न वेस्टर्न जो है इसी में आ जाते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका पीसीआर।
ठीक है, तो पीसीआर से भी क्वेश्चन बन रहे हैं, तो उस टॉपिक को भी आप ज़रूर कवर कीजिएगा। मैं यहाँ पर इसलिए आप लोगों को ये बता रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आप रेगुलर जब तैयारी करेंगे, क्योंकि आपका अभी कुछ दिनों में एग्ज़ाम ही है, तो इसलिए मैं प्रीवियस के क्वेश्चन लेकर आया हूँ ताकि आपने कुछ तैयारी करी हो तो इसको आप करें, ठीक है। और घबराइए नहीं कि आपका पेपर अगर सही हो ना हो, लेकिन आपको एक आइडिया ज़रूर मिल जाएगा इस बार आप पेपर देंगे कि किस तरह का पेपर आता है, तो कम से कम तैयारी आप अपनी जारी रख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हर साल एपीएस के फॉर्म आते हैं, तो आप अच्छी तैयारी करेंगे तो आपका जल्दी सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट है, A sequence of species through which an organic molecule passes in a community is referred to as. देखिए थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि एक सीक्वेंस बताया, ठीक है, स्पीसीज के जातियों का एक सीक्वेंस है, क्रम है, जिसमें ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, ठीक है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल पास होगा किसी भी कम्युनिटी में, ठीक है, उसको क्या कहेंगे? सिंपल है, ये क्या है आपका फूड चेन है, ठीक है। राइट आंसर आपको पहले ही मिल चुका है, फूड चेन है, ठीक है। फूड चेन की डेफिनेशन आपको पता हो तो आप इससे डायरेक्टली जो है अपना आंसर निकाल के दे सकते हैं, ठीक है। अदर ऑप्शन में जाने की ज़रूरत भी नहीं आपको, यहाँ पे सीधे सीधा उत्तर आ गया फूड चेन। तो फूड चेन, फूड वेब आपको क्लियर रखने हैं। अदर ऑप्शन इसमें जैसे दिए थे food web, pyramid of energy, nutrient cycle, ये, ये जो है एक्सक्लूड हो जाएंगे। लेकिन कभी भी जब आप डीप स्टडी करेंगे बाद में, ठीक है, अभी टाइम है जैसे अन्य, क्योंकि अभी मैं आपको बता दूंगा NVS के भी फॉर्म आने वाले हैं, KVS के आने वाले हैं, तो वहाँ पर आपको ये टॉपिक्स भी इनको कवर करना पड़ेगा क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला है which one of the following is not a neurotransmitter, ठीक है, एक न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है पूछा, नॉट है, ठीक है, आ, जो न्यूरॉन्स के सिग्नल पास थ्रू करता है, ठीक है, इनमें से ऐसा कौन सा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको अमीनो एसिड्स के नेम दिए गए हैं, तो यहाँ पे ग्लूटामेट है, ग्लाइसिन है, एसिटिल कोलिन है और ग्लूटामाइन, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर है आपका डी, ग्लूटामाइन ऑप्शन में जो है इससे जो है कभी न्यूरो ट्रांसफ़र जो है ट्रांसफ़र नहीं होता, नर्व्स के बीच में ट्रांसफ़र नहीं होता, बाकी के ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, for developing transgenic mice embryonic stem cells are engineered to express the transgene, these cells are selected by. अगर आपने ट्रांसजेनिक माइस बनाना है, ठीक है, नई स्पीसीज बनानी है माइस की, तो एम्ब्रियोनिक जो स्टेम सेल्स हैं, ठीक है, वो इंजीनियर्ड होंगे, एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है, ट्रांसजीन के फॉर्म में, तो ये किसके द्वारा, ये सेल किसके द्वारा सिलेक्ट करी जाएंगी, ठीक है, नेवोबायोसिन, पेनिसिलिन के द्वारा, टेट्रासाइक्लिन या नियोमाइसिन के द्वारा, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? सो राइट आंसर हो जाता है आपका नियोमाइसिन, ठीक है। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका, जो सेल सेलेक्ट करी जाएंगी वो नियोमाइसिन के द्वारा करी जाएंगी।
किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में डिस्कस ज़रूर कर सकते हैं। अगला है an oil producing gland on the tail of bird is known as. ठीक है, ऑयल प्रोड्यूसिंग ग्लैंड है, ठीक है, जो बर्ड के टेल में पाई जाती है, उसको बोला जाता है प्रीन ग्लैंड। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको कर सकते हैं आप, तो इसको नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि number of cotyledons found in the embryo of Cycas. Cycas के एम्ब्रियो में यानी कि भ्रूण में आपके कितनी कॉटिलडॉन मिलते हैं, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि साइकस क्या है, जिम्नोस्पर्म है, ठीक है, तो जिम्नोस्पर्म में आपके दो कॉटिलडॉन मिलेंगे, ठीक है, डाइकॉट में आता है क्योंकि ट्रीज वगैरह होती हैं, ठीक है, एनजीओ में भी दो कॉटिलडॉन मिलेंगे आपको, उसमें मोनोकॉट डाइकॉट दो डिफरेंट आ जाती है, उसमें स्पीसीज नेम से आपको आएगा। तो यहाँ पर साइकस का दिया गया, तो साइकस जिम्नोस्पर्म है, तो जिम्नोस्पर्म मैक्सिमम क्या होंगे, इनमें दो कॉटिलडॉन ही मिलेंगे, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट वन, टू। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, the most common vegetation in the Western Ghat of India is tropical moist deciduous forest, but that in Deccan plateau, ठीक है, इज डिप्लेटेड थॉर्न फॉरेस्ट। अगर इसकी बात करें डेक्कन प्लेटू की, तो वहाँ पर क्या होते हैं, डिप्लेटेड थॉर्न फॉरेस्ट है, ठीक है। द पॉसिबल रीज़न इज, ठीक है, वहाँ पर आपको प्लेटू में क्या मिलते हैं, थॉर्न के कांटों के जंगल मिलते हैं, लेकिन वेस्टर्न घाट में क्या होंगे, मॉइस्ट फॉरेस्ट डेसिडियस मिलते हैं, पतझड़ वाले वन मिलते हैं। सो इसका रीज़न क्या हो सकता है? सो रीज़न एकदम क्लियर है, ठीक है। अगर आपने थोड़ा भी इसको पढ़ा होगा ट्रॉपिकल रीजन के या वेस्टर्न घाट की बात करें तो वहाँ पे क्या होता है, रेनफॉल ज़्यादा होता है, higher rainfall in Western Ghat compare to Deccan plateau. Simple answer इसका है सी ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, वेस्टर्न घाट में रेनफॉल ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ पर डेसिडियस फॉरेस्ट मिलेंगे। जहाँ पर रेनफॉल कम होगा, ठीक है, वहाँ पे आपको थॉर्न फॉरेस्ट मिलेंगे, वो भी डिप्लेटेड फॉर्म में, ठीक है, तो राइट आंसर हो गया C. Next question is contact inhibition phenomenon is observed in, ठीक है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन फेनोमेनन किस में आपको दिखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पे बायोटेक के विद्यार्थियों के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन उनके लिए भी बनेंगे। सो राइट आंसर आता है क्योंकि ये सेल कल्चर का, का क्वेश्चन है, तो एनिमल सेल कल्चर में जो है आपका कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की फेनोमेनन मिलती है। B option is the your right answer. Next question is prior to transcription chromatin changes from an inactive state to an active state by various factor in a stepwise manner. ठीक है, which one of the following is involved in the initial step during activation of a chromatin, ठीक है, लूप, क्रोमेटिन लूप बनाने में कौन फर्स्ट में हेल्प करता है? ट्रांसक्रिप्शन से, एनसीईआरटी में आपको मिल जाएगा, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन से वाला क्वेश्चन है, तो यहाँ पर टोपो आइसोमरेज फर्स्ट यूज़ किया जाता है, ठीक है, वहाँ भी मिल जाएगा, और बाकी आपने बीएससी एमएससी में तो उसमें डिटेल में पढ़ा ही होगा, ठीक है।
DNA replication sorry RNA synthesis की प्रोसेस है, उसमें ट्रांसक्रिप्शन आता है, ठीक है। डीएनए डुप्लीकेशन होगा, उसके बाद ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस आता है रेप्लिकेशन के बाद। तो प्रायर टू ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रहा है तो वहाँ पे जो एंजाइम यूज़ होता है वो होता है आपका इनिशियल स्टेज में टोपोआइसोमरेज फर्स्ट, ठीक है, ये राइट आंसर है। एक क्वेश्चन मैं अब आप लोगों के लिए देके जा रहा हूँ, ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप इसको सही उत्तर देंगे। Which one of the following statements about sieve tube elements in plants is not correct? ठीक है, ध्यान देखिएगा कि जो सही नहीं है वो आपको चूज़ करना है सीव ट्यूब के बारे में। तो इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, जाइलम फ्लोएम के बारे में। तो सीव ट्यूब किस में मिलती है ये भी आपको उसमें पता होना चाहिए, और उनमें से जो ऑप्शन है, ठीक है, उनके फंक्शन के हिसाब से कि they translocate organic nutrients, they must die to become functional, they link end to end forming sieve tubes, they are supported by companion cells. ठीक है, तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन रॉन्ग है, कौन सा गलत है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन मैं आगे भी आपके लिए लेकर आता रहूँगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कोशिश करूँगा कि biology वालों के लिए आते रहें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और पार्ट वन की भी आप लोग तैयारी अच्छे से कर सकते हैं इस चैनल में। ए पी एस प्लेलिस्ट में काफ़ी क्वेश्चन आपके आ रहे हैं कि कहाँ से हम देख सकते हैं। ए पी एस प्लेलिस्ट में जाएंगे चैनल में तो काफ़ी आपको वीडियोस मिल जाएंगे, उसमें आपको, अ, जो है, अ, वीडियो मिलेंगे पी आर टी के लिए भी, टी जी टी के लिए भी, पी सी टी के लिए भी, अलग-अलग सब्जेक्ट के भी मिल जाएंगे। इसके अलावा आप पार्ट फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं किसी भी TEACHING EXAM की, तो वहाँ भी आपकी तैयारी हो जाएगी, और मॉक टेस्ट भी आपके लिए मैं जल्द से जल्द लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.